अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है समी, आप देख रहे हैं SN KING TECH। और आज की इस वीडियो में मैं आपको vivo Y21 की यूज़ में प्राइस बताऊंगा और इसका क्विक रिव्यू भी करेंगे। और इसका एक ही वेरिएंट आया है जिसमें चार जी बी रैम है और चौंसठ जी बी की स्टोरेज दी गई है और यहाँ पर आपको एक जी बी एक्सटेंडेड रैम का ऑप्शन भी मिलता है। सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ की स्क्रीन है सेवन ट्वेंटी पी रेजोल्यूशन के साथ और इसमें आपको डिज़ाइन काफ़ी खूबसूरत दिया गया है। इसकी प्राइस रेंज के हिसाब से इसमें आपको vivo V21e जैसा डिज़ाइन मिलता है। पाँच हज़ार एम ए एच की बैटरी दी गई है अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ। और बैक पर सिर्फ डुअल कैमरा सेटअप है जिसमें तेरह मेगापिक्सल का मेन सेंसर है और फ्रंट कैमरा इसमें आपको आठ मेगापिक्सल का मिलता है। और वीवो को थोड़ा सा परफॉर्मेंस पर भी ध्यान देना चाहिए। यहाँ पर जो चिपसेट दिया गया है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। यहाँ पे मीडियाटेक का हेलियो पी थर्टी फाइव का चिपसेट दिया गया है जो कि काफ़ी पुराना और लो रेंज का चिपसेट है। और इसका फिंगरप्रिंट सेंसर इसकी पावर की के ऊपर ही दिया गया है। तो ये थे इसके कुछ मेन स्पेक्स। अब बारी है इसकी कैमरा ऐप को ओपन करने की। और इसके कैमरा में आपको फ़ोटो, पोर्ट्रेट, वीडियो, मोर और पेनो की ऑप्शन दी गई है। और यहाँ पर भी आपको कुछ ख़ास फीचर नहीं मिलते हैं। यहाँ पर स्लो मो या नाइट मोड वगैरह की भी ऑप्शन नहीं दी गई है। और अब अगर हम देखें इसकी वीडियो की रिकॉर्ड सेटिंग को, तो यहाँ पर आप फोर एटी, सेवन ट्वेंटी और टेन एटी तक के वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। और प्राइसिंग के हवाले से ही आपको ग्यारह महीने warranty में कंप्लीट सामान के साथ तेईस हज़ार का मिल जाएगा। तो मेरे हिसाब से इस प्राइस रेंज में अगर आप वीवो का ही फ़ोन लेना चाहते हैं तो वाई ट्वेंटी ले लें यूज़ में। उसमें आपको specs काफ़ी अच्छे मिल जाएंगे और वो काफ़ी ज़्यादा कामयाब मॉडल रहा है Pakistani market में। लेकिन अगर आपको सिर्फ़ और सिर्फ अच्छे लुक वाला फ़ोन चाहिए फिर आप इस डिवाइस के साथ जा सकते हैं।
आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
अगर आप ये मोबाइल ख़रीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में इनकी शॉप का एड्रेस मौजूद है, आप वहां जाकर इनसे ये मोबाइल ख़रीद सकते हैं। वीडियो को मुकम्मल देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। इस वीडियो में इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।